अभी तक तो confusion था कि laptop ले अपने लिए या फिर desktop और आप एक नया confusion create हो गया है कि desktop ले या फिर mini PC जब आप Amazon जैसी site पर अपने लिए एक desktop ढूरते हो तो वहाँ पर आपको ज़रूर देखने को मिले होंगे mini PCs अब यह इतने popular आजकल क्यों हो रहे हैं सबसे पहले बात तो यह कि HP, Dell, Lenovo, Asus जैसी बड़ी बड़ी कंपनिया खुद अपने mini PC को refurbished करके बेच रही है इससे फाइदा यह हो रहा है कि आपको कंपनी खुद service प्रवाइड कर रही है अपने service center में और सबसे ची बात है कि specification बहुत अच्छी मिल रहा है आपको RAM बहुत तगड़ी मिल रही है और price की अगर बात करें तो desktop से आधे से भी कम दाम में आपको यह मिल रहा है starting तो उनकी 5-6,000 रुपे से start हो जाते हैं और 20,000 तक आपको तगड़ा refurbished 6 महीने की वालटे के साथ mini PC मिल जाता है पर confusion यह create होता है कि क्या वाकई जो desktop लेने का हमने mood बनाया था अपने काम के लिए जो भी हमारी ज़रूरत है उसके लिए उसको क्या mini PC replace कर सकते हैं यह वीडियो में आपके लिए इसलिए लेके आया हूँ कि आप इसे बहुत सारे लोगों के comment आ रहे थे पिछला वाला वीडियो देख करके तो दोस्तों अगर आपने ये वीडियो ध्यान से देख लिया तो आप confusion को दूर करके अपना decision ले पाएंगे कि आपको desktop ही लेना है या फिर एक सस्ता बढ़िया mini PC लेना है मैं हूँ अमित और आप देख रहे हैं आपको अपना चैनल online जुगार सबसे पहले दोनों के डिफरेंसे समझ लेते हैं कि mini PC और desktop में अंतर क्या होता है जो सबसे बड़ा अंतर होता है mini PC और desktop में वो ये कि desktop बहुत ज़ादा जगे घेरते हैं और mini PC आपके phone से बस थोड़े से बड़े होते हैं अगर आज कलके जो flip phone है वो आप ले ले तो बस वही हो गया आपका mini PC और दूसरा जो सबसे बड़ा factor है mini PC की तरफ जाने वाला वो है कि ये ultra low power consume करते हैं प्रोसेसर की अगर बात करें तो mini PC में जो प्रोसेसर होते हैं mostly वो ARM-based होते हैं इसका मतलब होता है कि एक limited speed में ही काम करेंगे limited work ही कर पाते हैं desktop के processor की तरह इनको overclock करना मुश्किल होता है कुछ होते हैं mini PC लेकिन उनके price भी high-five होते हैं यहाँ एक बात आप ध्यान रखिएगा हम लोग बात करना है refurbished mini PC जो समय Amazon में बहुत सारे आपको देखने को मिलते हैं उनके comparison की क्योंकि अगर आप नए जो समय mini PC आ रहे हैं वह लेंगे तो वह तो फिर desktop से भी महंगे मिल जाएगे और ऐसे करना है तो फिर आप desktop लेले दूसरा एक और बहुत बड़ा फरक होता है वह यह कि जो mini PC होते हैं इसमें जो RAM लगती है वह लगती है laptop की और laptop की RAM desktop के comparison में महंगी आते हैं तो थोड़ा सा अगर आप इसको upgrade करना चाहेंगे RAM के point of view से तो यह थोड़े से cost ले भी पड़ते हैं अगर बात करें अप upgradation की तो desktop भी upgrade होता है और यह mini PC भी upgrade होते हैं पर upgradation में थोड़ा सा अंदर है RAM दोनों में आप upgrade कर सकते है SSD भी आप दोनों में अप upgrade कर सकते हैं पर अगर आप extra cooling system लगाना चाहें तो वह आपके वर desktop पे लगा सकते हैं इसमें इसके लिए सुभिदा ही नहीं होती है दूसरा जो GPU होता है जिस वज़े से mini pieces मार खा रहे हैं वो है GPU यानि की ग्राफिक card वह आप desktop में लगा सकते हैं mini PC में आपको इसके लिए कोई प्र आप्शन नहीं मिलेगा हाँ एक तगड़ा से specification आप लेंगे वह आप इसमें performance लेंगे पर mini PC भी आपको अलग अलग कटेग्री भी मिल जाएंगे जिस तरह का प्रोसेसर आप लेंगे उस तरह की performance आपको इसमें मिलने वाली है अब अगर यह वाला mini PC आप देखें रॉक 7000 रुपीज का रहा है इसमें आपको 8GB की RAM मिल रही है 256GB SSD मिल रही है साथ में आपको i5 का 4th generation प्रोसेसर देखने को मिल रहा है अब इस वजट में आप सूचो की एक डेक्सटॉफ लेने पॉसिबल नहीं है 8GB RAM के साथ आप डेक्सटॉफ नया लेने जाओगे वो भी विड़्ोस से डलवा होगे तो आपको 10-12000 के आसपास मिलने वाला है तो यह आप mini PC ले सकते हो सारे पोर्स लेखने को मिल जाते है mini PC में आपको HDMI भी मिल जागा कुछ आपको टैक्सी पोर्ट भी दे रहे हैं तो यह सारी चीज़ें भी आपको इसमें मिलने वाली है अगर थोड़ा सा अप जाएंगे आप तो आपको देखें आप पर पर आपको स्पेसिफिकेशन बहुत तकड़े देखने को मिल जाएगा और एक बहुत इंपोर्टन चीज़ आपको किसी वीडियो में देखने को नहीं मिलेगी जो मिनी पीसी की तरफ पॉजिटिव बात करती है वो यह कि जब आप डेक्स्टॉप को इलेक्रिसिटी से यूज करते हो और साथ में आपका इंवर्टरी भी लगा हुए तो जब लाइट ट्रिप करती है मतलब जब लाइट जाती है और स्विच होता है इंवर्टर में तो उस कि घर में इंवर्टर लगा है और आप इसको उपरेट कर रहे और लाइट गई तो इंवर्टर में शिफ्ट होने पर इसमें प्रिप होने के चांसे नहीं रहते हैं मिनको लैप्टॉप की तरह वर्ग करेगा और स्मूथली चलता रहेगा तो यहां पर भी अगर आप सूच के लिए घर के काम के लिए या फिर आप कैफे इंस्टिउशन वगरा के लिए एक मिनी पीसी भाई करने की सोच रहे तो यह बहुत अच्छी डील होने वाली है क्योंकि यह बहुत स्टिंग में आपको मिल जाएगा और अगर आप अच्छे स्पेसिफिकेशन का 16GB RAM तक का औ और एक i3, i7, i8 या 9th generation processor वाला mini PC ले लेते हैं तो यह gaming भी करवा देगा आपको और आपके च्छोटे बुटे जो heavy task है वो भी करवा देगा मतलब एक limit तक और कम power consume करके यह काफी अच्छा perform भी करेगा लेकिन जो सबसे बड़ी problem होती है वो यह कि जब हमारे पास budget कम होता ह मालीजे आपके पास 20,000 रुपए है और आप सोच रहे हो कि एक computer भाई कर ले तो जब आप online site पर जाओगे तो लेने जाओगी desktop उसी budget में आपको mini pieces मिल जाएगे specification भी processor भी RAM भी आपको अच्छी मिल जाएगे तो आप सोचते हो कि चलो इतने में यहीं ले लेते हैं हमारे सार ग्राफिक कार्ड, cooler इस तरह की चीज़े लगा करके उसको upgrade कर सकते हो यह option है आपके पास लेकिन वही 20,000 रुपए अगर आप mini PC में लगा दोगे तो बस जो आपने लगा दिया वही आपको यूज करना है RAM और आप साथ में SSD बगारा थोड़ी से upgrade कर सकते हो पर अगर आप स हिसाब से ही अपनी लिए desktop या mini PC देख रहे हो बाद में आपको upgrade नहीं करना और वही काम करना है तो आप बिल्कुल बिल्कुल mini PC के तरफ जाहिए बहुत कम पैसे में आपको बहुत बहुतरी चीज़ मिल जाएगी लेकिन अगर आप budget की वजए से अभी कम budget है बाद में ज्य PC में सुविता देखने को नहीं मिलने वाले पर mini PC में सुविता मिले या ना मिले आपको online जुगाण पर subscribe करने के सुविता जरूर मिलनेगे तो नीचे में बटने उसको दबा दीजिए और बैल आइकन दबाएगा ताकि अगर कोई वीडियो में upload करूं तो आप तक वह असा तो दीए और अपना खैल रखे